हेलो गाइस, नमस्कार। आज मैं आपको फिजियोथेरेपी एम्स में जो aiimsphysiotherapist वैकेंसी के बारे में बारे में बताने जा रही हूँ कि कितनी वैकेंसी आई हुई है और कि, पिछले जो एग्ज़ाम हुआ था उसमें कितनी कट ऑफ थी हाईएस्ट और लोवेस्ट कितनी थी। अभी आपने देखा होगा जनरल कैटेगरी में थ्री वैकेंसी है और एससी में वन और एसटी में वन है। और जो लास्ट 2021 में एग्ज़ाम हुआ था वो एग्ज़ाम, उससे पहले भी मैंने एग्ज़ाम दिए हैं और 2021 में भी मैंने एग्ज़ाम दिया था, तो उसमें जो हाईएस्ट कट ऑफ थी वो 151 थी, ठीक है। और जो लोवेस्ट कट ऑफ थी वो वन वन फोर्टीन थी। तो उस टाइम पे 31 वैकेंसी थी हमारी। सो 31 वैकेंसी में चांस ज़्यादा हो जाते हैं सिलेक्शन होने के। अब क्या है, अब थ्री वैकेंसी जनरल में है, एस सी वन है और एस टी वन है, तो टोटल फाइव वैकेंसी है। पर कोई बात नहीं, अगर आप तैयारी करेंगे तो हमें तो एक ही वैकेंसी चाहिए। आप जो भी तैयारी कर रहे हैं सबको एक एक ही चाहिए होती है और करेंगे तो मिल भी जाएगी, ऐसा नहीं है कि सिलेक्शन नहीं हो सकता है। तो मैं अब आप, आपको एग्ज़ाम के बारे में कुछ बताना चाह रही हूँ। जो मेरी पहली वीडियोज़ हैं जिनमें मैंने क्वेश्चंस बताए गए हैं, वो क्वेश्चंस देखो, जब कोई बच्चा तैयारी करता है, कोई कैंडिडेट किसी पेपर के एग्ज़ाम की एग्ज़ाम की तैयारी करके पेपर देने जाता है, तो ये ऐसा मेरे साथ हुआ था कि मुझे ना क्वेश्चंस याद रह गए थे, नब्बे से पचानवे क्वेश्चन मुझे याद रह गए थे। वो भी कैसे, क्योंकि मैंने अपने नोट्स बनाए थे, अपने रिटन नोट्स बनाए थे और मेरा मेरा सिलेक्शन नहीं हुआ, वो मेरी गलती से नहीं हुआ कि क्यों नहीं हुआ, वो मुझे पता है कि मैंने क्या क्या मिस्टेक्स की है जिसकी वजह से मेरा सिलेक्शन नहीं हुआ। तो मैं, मुझे मेरा सिलेक्शन नेगेटिव मार्किंग से रह गया, ठीक है। तो आप ये कोशिश ना करें कि आप टू हंड्रेड क्वेश्चंस अटेम्प्ट करें, ठीक है? ये बिल्कुल भी कोशिश ना करें। अगर आपको नहीं आते हैं तो आप क्वेश्चन अटैम्प्ट ना करें, आप सिर्फ वही क्वेश्चन अटैम्प्ट करें जो आपको आते हैं, ठीक है? जो क्वेश्चन देखो 200 क्वेश्चन में से 80 क्वेश्चन ऐसे होंगे बिल्कुल इजी क्वेश्चन होंगे, जिनको करने में आपको ना आ, एक एक सेकंड भी नहीं लगेगा कि जो आपको आता है और वो आप क्लिक कर रहे हैं, ठीक है? सिक्सटी क्वेश्चन ऐसे होंगे आपके पास मे और मे नोट भी आपको आता भी है और आपको नहीं भी आता है, ठीक है? तो आपको सबसे पहले तो एट्टी क्वेश्चन करने हैं और फिर सिक्सटी क्वेश्चन करने हैं, ठीक? फिर ट्वेंटी क्वेश्चन ऐसे होंगे कि जिनका अता पता ही नहीं है कि हमें इस क्वेश्चन के बाद, अगर जिस क्वेश्चन का आइडिया है ही नहीं तो उस क्वेश्चन को तो बिल्कुल भी हाथ मत लगाना, कोई तुक्का मत लगाना, बस जो आपको आता है वो लगाना, जिस पे आप डाउट, आपका डाउट है सिर्फ वो करना। और इसमें और एक अच्छी बात बताती हूँ आपको, वन एट्टी क्वेश्चन तो आपके आएंगे सब्जेक्टिव, सब्जेक्ट के, ठीक है? और ट्वेंटी क्वेश्चन आपके आएंगे, देखो ये ना मार्क्स गेट करने का एक फॉर्मूला है, बीस क्वेश्चन, जिसके ये बीस क्वेश्चन भी ठीक हो जाते हैं तो आप ये मानो कि आपका सब्जेक्टिव में अगर आप थोड़ा कम भी करके आए हुए हैं क्वेश्चंस तो कोई बात नहीं, पर जो ट्वेंटी क्वेश्चन का जो ये क्राइटेरिया है ना, अगर ये अच्छा हो जाता है, क्योंकि इसमें क्या हुआ था मेरे से ना मैथ्स के क्वेश्चन नहीं हुए थे, ठीक है? तो मैं इस जो ये ट्वेंटी क्वेश्चन में जो क्वेश्चन आते हैं वो मैं आपको वीडियो बना के डाल दूँगी कि आपको क्या-क्या पढ़ना है इसमें और क्या पढ़ना है और क्या नहीं पढ़ना। सबसे पहले ये ध्यान रखना है कि क्या नहीं पढ़ना है, ठीक है? तो ये मैं दूसरी वीडियो में आपको बता दूंगी कि ये इन बीस क्वेश्चंस को ठीक राइट ठीक करने का क्या तरीका है और आप कहाँ से लर्न करें इनको ठीक करने के लिए, ठीक है? अभी मैं कुछ और पढ़ाने जा रही हूँ तो अभी मैं बता नहीं सकती, पर मैं ये वीडियोस ज़रूर बनाऊंगी। और आप लाइक और सब्सक्राइब बेल आइकन करना मत भूलिएगा, क्योंकि मैं अब वीडियोस बनाऊंगी, थोड़ा सा धीरे धीरे बनाती हूँ मैं वीडियो, मुझे इतना वीडियोस बनानी नहीं आती। आप मेरे बोलने से या फिर राइटिंग से देख सकते हैं कि मैं थोड़ी सी डिजिटल तरीके से थोड़ा पीछे हूँ, पर कोई बात नहीं, अगर हम बनाएंगे, अगर हमें कुछ पता है तो मुझे ऐसा लगता है कि मेरी मुझे बताना चाहिए, क्योंकि एम्स प्रीवियस पेपर भी नहीं डालता है और कुछ आइडिया भी नहीं होता है। अब ये देखो कि जो पहले जो फर्स्ट कैंडिडेट होगा इस पेपर में, तो वो तो ये सोच के जाएगा कि चलो यार एक बार दे के देख लेते हैं। तो दे के नहीं देखना, बस यही सोचना है कि पास होना है, ठीक है। अगर आप अभी ये सोचेंगे ना कि हमें पास होना है, अभी अगर अच्छा करेंगे तो नेक्स्ट टाइम आप अच्छा कर पाएंगे। सो, मैं आज आपको बताना चाह रही हूँ कि आपको स्टडी कैसे करनी है, ठीक है। स्टडी आप कैसे करेंगे, देखो सिलेबस तो वास्ट है, बहुत वास्ट है। ऐसा तो है नहीं कि आप कभी न्यूरो सब्जेक्ट को पकड़ेंगे, कभी आप ऑर्थो को पकड़ेंगे, कभी आप इलेक्ट्रो को, कभी किसी सब्जेक्ट को। आपको ना ऐसे नहीं करना। हर सब्जेक्ट से ट्वेंटी ट्वेंटी क्वेश्चन आते हैं, ठीक है, आप ये मानकर चलिए। और हाँ, एनाटमी। सो मेन आपको क्या पढ़ना है सबसे पहले, सबसे पहले आप <coughs> सॉरी एनाटमी पढ़ें, ठीक है, जनरल एनाटमी, साथ में जनरल एनाटमी भी पढ़नी है और बी डी चौरसिया भी पढ़नी है, जो कि सबने पढ़ी हुई होगी, पर एक बार और पढ़ लेना। इस एनाटमी में आपको क्या क्या पार्ट पढ़ना है, ठीक है। देखो मैं यहाँ पे साइड में लिख देती हूँ आपको क्या क्या पढ़ना है। पिछले वाले पेपर में आया था डिजिट फ्लेक्सर पुली, एनाटमी से डिजिट फ्लेक्सर पुली। अगर एनाटमी में आपको ये लगे ना कि ये नया सा है, कुछ है और इसको मैं एक बार देख लूँ, तो आप ये एक बार ज़रूर देख लेना, ठीक है। आप पहले ही पार्ट में जब फर्स्ट दो तीन पेज ओपन करोगे ना, तभी हैंड का एक आपको इमेज मिलेगी, उसमें ये क्वेश्चन है यू का you ditto पिछले एग्ज़ाम में आया था, ठीक है। मेरा ये क्वेश्चन गलत था क्योंकि मैं मैंने एनाटमी नहीं, मैं एनाटमी पढ़कर ही नहीं गई थी, ठीक है। एनाटमी में एक दूसरा था जॉइंट पढ़ना आप, ठीक है। एक तो जॉइंट ये पढ़ना, टाइप्स ऑफ जॉइंट, ठीक है। आपने ये टाइप्स ऑफ जॉइंट तो पढ़ ही लिए हैं, तो इसमें क्या और पढ़ना आपको, knee joint, elbow joint, shoulder joint, hip joint, all joint, ठीक है, रिस्ट जॉइंट, सारे आप जॉइंट पढ़ के जाना और स्ट्रक्चरल जॉइंट पढ़ के जाना है, ठीक है, देखो मूवमेंट तो सबको पता होती है कि इस जॉइंट पे ये मूवमेंट होती है, इस पे ये होती है, इस पे ये होती है। ठीक है मूवमेंट कोई आ, कोई स्ट्रॉन्ग पार्ट नहीं बन, क्वेश्चन बन पाता, पर आप ना स्ट्रक्चर पढ़ के जाना क्योंकि जैसे कि पिछले वाले पेपर में एल्बो जॉइंट से क्वेश्चन आया था कि रेडियस आर्टिकुलेट विद किससे, रेडियस या अल्ना, ऐसा ही क्वेश्चन आया हुआ था, आर्टिकुलेट विद उसमें ऑप्शन आया हुआ था, तो कैपिचुलम हमें लगाना था। ठीक है, तो इस टाइप से आप ना स्ट्रक्चरली बना के अपने नोट्स में बना लेना कि एल्बो जॉइंट ये है, रिस्ट। अब जैसे कई बार अब क्वेश्चन आने के चांस ही हैं कि जो रिस्ट जॉइंट है हमारे, रिस्ट जॉइंट पे आ सकता है पीसी फॉर्म बोन या फिफ्थ जो मेटाकार्पल है वो कौन सी बोन के साथ अटैच है या नॉन अटैच है, जो भी है आप स्ट्रक्चर पढ़ के जाना। ठीक है, पहले टाइप्स पढ़ना जो कि जनरल में आएंगे और फिर स्ट्रक्चर पढ़ लेना आप। ठीक है, और कौन कौन सा जॉइंट किस टाइप का जॉइंट है ये आपको पढ़ के जाना है। फिर एनाटमी में आपको क्या लर्न करना है, नर्व रूट। ठीक है, नर्व रूट वैल्यू, जितने भी हमारी नर्व हैं उनकी रूट वैल्यू पढ़ के जानी है। ठीक है, फिर आपको क्या करना है, इसी में ही आपको थाई की जो मसल है ना वो सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट मसल होती हैं, थाई मसल, वो कि anterior, posterior and medial and lateral side जो भी है। आप ना ये थाई की मसल पढ़ के जाना ज़रूर से भी ज़रूर। और इसमें कैसे पढ़ के जाना है कि कौन से पार्ट में कौन सी नर्व सप्लाई होती है। ठीक है, एंटीरियर थाई में जो ऑब्टूरेटर नर्व है वो कौन सी मसल को सप्लाई करती है। ठीक है, इस तरीके से आपको करके आना, कर, करके जाना है। मीडियल में कौन सी नर्व सप्लाई होती है, जो मीडियल साइड में दिस दिस नर्व है ये कौन सी मसल के अंदर सप्लाई करती है। ठीक है, तो ऐसे ही आपको पढ़ के जाना है। और आप एनाटमी में बस यही पॉइंट्स बनते हैं, और तो मुझे नहीं लगता कि कोई पॉइंट्स बनता है। हाँ, थाई की मसल होगी, फोर आर्म की कर लेना आप, फोर आर्म मसल्स, और ग्लूटियाई मसल, ठीक है, ग्लूटियाई जो मसल्स होती हैं उनको भी आप पढ़ के जाना, छोड़ के मत जाना। एनाटमी में आप इस तरीके से आप अपनी स्टडी कर सकते हैं। वेरी मोस्ट इम्पोर्टेंट सब्जेक्ट यही है, आपको ये ज़रूर मिलेगा पेपर में, छोड़ के नहीं आना है, इसको लर्न करना शुरू कर दो अभी से ही। अगर नहीं शुरुआत की है तो एक बार ज़रूर शुरू कर दो एनाटमी को। दूसरा सब्जेक्ट बताती हूँ मैं आपको, आपको कौन सा करके आना है, करना है आपको स्पोर्ट्स सब्जेक्ट पढ़ के जाना है, छोड़ना नहीं है बिल्कुल भी। एक बार तो आपको देख लेना है कि स्पोर्ट्स में कौन-कौन सी इंजरी होती हैं, ठीक है। सबसे पहले स्पोर्ट्स इंजरीज, ठीक है। इंजरीज में नर्व जो इंजरी होती हैं वो कौन सी स्पोर्ट्स में होती हैं, कौन से खेल में होती हैं, ठीक है। तो ये ज़रूर कि फुटबॉल में सबसे ज़्यादा क्या होती हैं, लेटरल स्प्रेन होता है, ठीक है। तो फुटबॉलर को क्या होता है, फुटबॉलर को लेटरल स्प्रेन होता है। और हैंडल बार पालसी कौन से गेम में होती है, साइकिलिस्ट में, ठीक है, जो साइकिल चलाते हैं। ओवर रिस्ट किसकी वजह से हो जाती है, ओवर रिस्ट स्ट्रेस की वजह से, ठीक है। तो इस तरीके से आपको पढ़ पढ़ के जाना है। और दूसरा देखते हैं कि रेसलर में किस टाइप की इंजरी सबसे ज़्यादा मोस्ट कॉमन होती है, तो आप आरसीटी लिख सकते हैं, ठीक है, और और भी हो सकती है क्योंकि सॉफ्ट टिश्यू इंजरी ज़्यादा होती हैं। तो आप एक बार स्पोर्ट्स का पार्ट आप ज़रूर पढ़ लेना, ये आपको आपके एग्ज़ाम में ज़रूर से भी ज़रूर मिलेगा, ठीक है। मैंने तो इस क्वेश्चन में बहुत बड़ी गलती कर दी थी कि हैंडल बार पॉलिसी, मुझे लग ही नहीं रहा था कि ये स्पोर्ट्स का क्वेश्चन है, क्योंकि मैं स्पोर्ट्स से हूँ ही नहीं, मैं ऑर्थो से हूँ, तो मैंने, मेरा कोई आइडिया ही नहीं लगा। मैं सोचा कि मस्कुलोकुटेनियस नर्व की इंजरी हो जाएगी, कि जैसे कि जनरेटर चलाते हैं या कोई भी हैंडल घुमाते हैं, तो मैंने तो सिर्फ इतना ही सोचा। वैसे तो हंसने वाली बात ही है ये कि मैंने सिर्फ यही सोचा, इससे आगे कुछ सोचा ही नहीं, ठीक है। आ, तो आपको कुछ ऐसी इंजरीज मिलेंगी जो बिल्कुल अलग सी लगेंगी कि आपने नहीं पढ़ी हो, पर आप ना एक बार देख के सारे जितने भी हमारे गेम है ना, शूटिंग गेम है, आर्चरी गेम है, या फिर आ, आ, वो जेवलिन थ्रो है, फुटबॉलर है, हैंडल साइकिलिस्ट हो गए, रेसलर हो गए, और हाँ इवन स्प्रिंटर, ठीक है, स्प्रिंटर हो गए। तो मैं सारे आप ना एक अपनी नोटबुक में है ना, पहले तो स्पोर्ट्स लिखना, सारे गेम लिखना, पहले गेम लिखते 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 आप अब गूगल से सर्च कर लेना कि most common injury in this, most common injury in cyclist, most common injury in sprinter, most common injury in wrestler, ठीक है। तो आप इस तरीके से तैयारी करिएगा और जहाँ तक मुझे लगता है कि आपको ज़रूर हेल्प मिलेगी ही मिलेगी। देखो इतना पक्का दावा तो नहीं कर सकते हैं, पर मैं आपको आइडिया ज़रूर दे रही हूँ, क्योंकि मैंने एक बार रोहतक पीजीआई का एग्ज़ाम दिया था और मैं सच बताती हूँ कि रोहतक पीजीआई वाले एग्ज़ाम से अच्छा एग्ज़ाम एम्स का आता है, ठीक है जी, जो आता भी होता है और नहीं भी। रोहतक पीजीआई वाला मैंने जो एग्ज़ाम दिया था ना, वो बहुत ही टफ एग्ज़ाम आया हुआ था। आप यकीन ना करें, मैंने एक बार रेलवे का भी दिया हुआ है, मेरा सिलेक्शन नहीं हुआ, कोई बात नहीं, पर जो मुझे अब आता है ना, मैं वो आपको बताना चाहती हूँ कि जो तैयारी कर रहे हैं, क्योंकि मुझे भी कोई हेल्प नहीं मिली, बस मैं भी यूँ ही सोचती थी कि पता नहीं क्या होगा या नहीं होगा, होगा या नहीं होगा। सो मैं अब वीडियोस बना रही हूँ, आपकी बस हेल्प करना चाहती हूँ। सो आप अगर इस तरीके से तैयारी करेंगे तो ज़रूर आपके अच्छे मार्क्स आएंगे। अब चलते हैं, दो सब्जेक्ट हो गए, एनाटमी एंड स्पोर्ट्स। अब करते हैं तीसरा सब्जेक्ट, सबसे इजी सब्जेक्ट है और बहुत ही मार्क्स टेकिंग सब्जेक्ट है, इलेक्ट्रोथेरेपी। देखो इलेक्ट्रोथेरेपी में ना कुछ मैं इतना ज़्यादा बताऊंगी नहीं, क्योंकि मैंने इलेक्ट्रोथेरेपी की है ना वीडियोस बना रखी हैं दो, फोर और फाइव वीडियो है शायद, ठीक है। तो आप मेरी है ना वीडियोस को एक बार देख लेना, बोरिंग सी तो लगेंगी क्योंकि मुझे बीच बीच में हंसाना नहीं आता, मुझे अब ये अट्रैक्टिव वीडियोस मुझे नहीं बनाना आते हैं, पर मैंने जो इलेक्ट्रोथेरेपी में टॉपिक्स बता रखे हैं, टॉप टॉपिक्स वाइज, ठीक है, क्या क्या आता है और किस तरीके से आपको पढ़ना है, ठीक है, आप बस उसी तरीके से पढ़ के जाना। मुझे नहीं लगता आपको तैयारी में कोई दिक्कत आएगी या फिर अटेम्प्ट करने में कोई दिक्कत आएगी, ठीक है। तो इलेक्ट्रोथेरेपी में कम से कम दस से दस से बारह क्वेश्चन आते हैं और इसको आप है ना अच्छे से घोट के पी के जाना, ठीक है। फोर्थ है एक्सरसाइज थेरेपी।
एक्सरसाइज थेरेपी में मैं आपको ना टॉपिक्स बता देती हूँ। सबसे पहले तो आइसोमेट्रिक कॉन्ट्रैक्शन, क्या करके जाना है आपको, कॉन्ट्रैक्शन करनी है और रिलैक्सेशन करनी है की डेफिनेशन और with example, definition with example. Isotonic हो गया और आइसो काइनेटिक हो गया। फिर आपको करना है मसल कॉन्ट्रैक्शन। मसल कॉन्ट्रैक्शन में स्लाइडिंग थ्योरी होगी, ठीक है, स्लाइडिंग थ्योरी करके जानी है और सार्कोमियर, ये टॉपिक करके जाने हैं। नेक्स्ट आपको करके जाना है स्ट्रेचिंग का टॉपिक, ठीक है। स्ट्रेचिंग का टॉपिक है ना, आपको स्ट्रेचिंग और कॉन्ट्रैक्शन का टॉपिक आपको ना हर एग्ज़ाम में मिलेगा और अभी भी आएगा। देखो पिछले वाले एग्ज़ाम में आइसोमेट्रिक कॉन्ट्रैक्ट तो कॉन्ट्रैक्शन आया था, no no muscle length change remain constant, ठीक है, ये डेफिनेशन आई थी, तो उसका था आइसोमेट्रिक कॉन्ट्रैक्शन। अब क्या हो सकता है कि देखो ऐसा नहीं है कि पिछले, एक बात समझने की ज़रूरी है, एम्स पेपर को पेपर को ऑनलाइन अपडेट नहीं करता है, ठीक है। अगर वो एम्स ऑनलाइन अपडेट नहीं देता है, प्रीवियस पेपर नहीं डालता है, तो जो पीछे वाले क्वेश्चंस हैं वो आ सकते हैं। मेरे साथ ऐसा ही हुआ, पिछले से जो पिछला एग्ज़ाम मैंने दिया था एम्स का, उसमें से आप यकीन मानेंगे पंद्रह क्वेश्चंस ऐसे थे जो कि दोबारा से रिपीटेड क्वेश्चन आए थे। और मैं आपको बता दूं कौन से क्वेश्चन आए थे, ऑर्थो के क्वेश्चन आए थे, यूसीबीएल एक आया था ऑर्थोसिस, ठीक है, किस में यूज़ करते हैं, और इलेक्ट्रोथेरेपी के क्वेश्चन you के you same आए थे। तो आप ये मत सोचना कि आप अगर मैंने नब्बे क्वेश्चन भी अपने नब्बे से पचानवे क्वेश्चन मैंने अपनी वीडियोस में डाले हुए हैं ना, आप उनको ये मत समझ के जाना कि इनमें से एक भी क्वेश्चन आएगा ही नहीं, क्योंकि ये तो आई आ चुके हैं, क्योंकि ये क्वेश्चन तो मेरी रिमेंबर से हैं, ठीक है, मेरे को याद उस टाइम पे रहे तो मैंने अपनी डायरी में डाल दिए, मैंने लिख लिख डाले कि नेक्स्ट टाइम मेरे काम आएंगे, ठीक है। पर अगर एम्स पेपर नहीं डालता है तो वो रिपीटेड क्वेश्चन भी डाल सकता है। आप ये ये सोच के भी जाइएगा। तो आप मेरी वीडियो ज़रूर देख लेना, क्वेश्चंस भी देख लेना, ठीक है, अच्छे से पढ़ के जाना। जो मैं अभी बता रही हूँ ना, इन्हीं में से क्वेश्चन आए हुए हैं, क्योंकि मैंने भी अपने नोट्स ऐसे ही बनाए थे जैसे मैं आपको बता रही हूँ। मैं आपको दिखा रही हूँ कि मैंने सिर्फ टॉपिक्स तैयार किए थे कि इसमें से ये इम्पोर्टेंट क्वेश्चन टॉपिक है, ये टॉपिक है, ये टॉपिक है। तो स्ट्रेचिंग में क्या करना है आपको, टाइप्स ऑफ स्ट्रेचिंग करनी है, और मोस्ट ऑफ बैलिस्टिक तो भूलना ही मत, ठीक है। बैलिस्टिक स्ट्रेचिंग एंड ताइची आई हुई थी पिछले वाले पेपर में, ताइची स्ट्रेचिंग, तो आप ये देख लेना। Active stretching, passive stretching, sustained stretching, ये ये चार पांच जो स्ट्रेचिंग है इस टॉपिक को पढ़ लेना। देखो इस टॉपिक को बुक से पढ़ने के बाद एक बार गूगल सर्च ज़रूर करना। फिर आप एक्सरसाइज में करोगे, भी मैं बता देती हूँ आपको, मेरे पास एक्सरसाइज के भी नोट्स रखे हुए हैं, ठीक है। एक मिनट वेट करें। हाँ, massage, types of massage, procedure of massage. Effleurage जो मसाज होती है वो हमेशा आती है, पर क्या पता आपकी बार ना आए और दूसरी मसाज आ जाए, तो आप ये मसाज का टॉपिक भी पढ़ लेना, ठीक है। हाँ जी, और क्या करना है आपको, मसल के बारे में पढ़ना है आपको, ठीक है, मसल्स के बारे में, और पढ़ के जाना, छोड़ना मत ये इस इसको। Slow muscle fibre and fast muscle fibre. फिर आगे है रेड मसल फाइबर और वाइट मसल फाइबर। देखो पीछे पिछले वाले पेपर में स्लो आया था, अब की बार फास्ट मसल आ सकता है, या फिर रेड मसल या फिर वाइट मसल्स, ठीक है। तो आप ये लर्न कर लेना।
अब मैं आपको बताने जा रही हूँ एक्सरसाइज में कि में ये टॉपिक्स हैं, ये तो मोस्ट इम्पोर्टेंट टॉपिक हैं जो कि छोड़ने नहीं हैं। और भी टॉपिक्स होंगे, मैं और जो वीडियोस बनाऊंगी उनमें मिक्स टॉपिक भी बताऊंगी आपको। अगर कोई टॉपिक्स रह भी जाता है तो मैं उसमें बता दूंगी। आप ये मत देखना कि इलेक्ट्रो का मैं मिक्स हो गया या एक्सरसाइज में, बस आपको टॉपिक से मतलब है। आप ना अपने नोटबुक में, ठीक है, सिर्फ टॉपिक्स लिखने हैं, ठीक है, टॉपिक्स कि अगर सौ टॉपिक भी आप अच्छे से कर लोगे ना तो ये मानो कि उनमें से सत्तर क्वेश्चन तो आएंगे ही आएंगे, ठीक है। इतना भी बड़ा सिलेबस नहीं है और देखने को बड़ा भी सिलेबस है, ठीक है। अब करते हैं, मैं मिक्स बताने जा रही हूँ अब, ठीक है, आपको क्या क्या टॉपिक करने करने हैं। अब मैं आपको बता रही हूँ फिफ्थ ऑर्थो में, ठीक है। ऑर्थो ना इंटरेस्टिंग, ऑर्थो के ना इंटरेस्टिंग क्वेश्चंस आते हैं। शायद मैं ऑर्थो से हूँ इसलिए मुझे ऑर्थो के इंटरेस्टिंग लगते हैं, पर ऑर्थो के अच्छे क्वेश्चन आते हैं। इसमें से आपको सबसे पहले क्या करना है, स्प्लिंट करने हैं, छोड़ना नहीं है बिल्कुल भी। और you C B L जो स्प्लिंट है ये बार बार दो बार दो बार एम्स में रिपीटेड आ चुका है, ठीक है। अब पिछली बार जो जब पेपर हुआ था तो you C B L का मुझे पता नहीं था तो मैं इसका आंसर गलत करके आई थी, पर जब मैंने मैं गाड़ी में बैठी थी तो तभी मैंने इसको सर्च कर लिया था कि you C B L कौन सा ऑर्थोसिस है या प्रोस्थेसिस है। तो अब मैंने देखा था तो ये फुट में यूज़ होते हैं, ठीक है। और इसका मैंने क्वेश्चन डाला हुआ है मेरी वीडियो में, उसमें चेक कर लेना इसकी full form, universal California bilateral leg, ठीक है। तो ये यूनि ये आप ना जो भी ये छोटे छोटे नेम होते हैं ना, इनके नेम भी रखे होते हैं कि you C B L ही क्यों बोलते हैं। अब उससे पीछे वाले में मिल्क वॉकी ब्रेस किसके अंदर यूज़ होती है, ये स्कोलियोसिस में यूज़ करते हैं। तो ये क्वेश्चन आया हुआ था कि ये तो पता है मिल्क वॉकी ब्रेस स्कोलियोसिस में यूज़ होती है, ठीक है, पर ये पूछ रखा था कि मिल्क वॉकी जो ब्रेस का नाम है वो किस वजह से रखा गया, सिटी की वजह से रखा गया, टाउन की वजह से रखा गया, स्टेट की वजह से रखा गया या कंट्री की वजह से रखा गया, ठीक है। तो इस टाइप से जो भी ये ब्रेस हैं, जिस जिस स्प्लिंट का आपने नाम लिख लिया ना कि नक्कल बेंडर है, नक्कल बेंडर आपने लिख दिया तो एक बार गूगल डाल के देख लो कि भाई ये नक्कल बेंडर है क्या चीज़, ठीक है, इसका नाम कैसे पड़ा, कहाँ से शुरू हुआ, किस चीज़ में यूज़ होता है। तो इस तरीके से आपको ये स्प्लिंट तैयार करने हैं। देखो इजी तो क्वेश्चन कुछ ही आएँगे, सारे तो क्वेश्चन इजी आएँगे नहीं, ये तो आपको भी पता है और मुझे भी पता है। तो पर आपकी तैयारी करने का पैटर्न मैं आपको बता रही हूँ कि आपको इस तरीके से आपको अपनी तैयारी को अच्छे से करना है। स्प्लिंट में ऑर्थोसिस हो गए एंड प्रोस्थेसिस हो गए, और सबसे ज़्यादा ब्रेस कौन से आते हैं हमारे स्पाइन के, टेलर ब्रेस पीछे वाले पेपर में आई थी, ठीक है। तो ये जो जितने भी ब्रेस है ना सारे कर लेना, स्पाइन के भी, नी के भी, जितने भी हैं, जो ऑल ओवर हमारी बुक में जितना है और गूगल पे जितना है सारा पढ़ के जाना, और क्वेश्चन मिलेगा ही मिलेगा। स्प्लिंट के बाद आप देखो, स्प्लिंट करने का भी तरीका आपको बताती हूँ, नोट्स कैसे बनाने हैं। सबसे पहले आप अपर एक्सट्रीमिटी के बनाओ, ठीक है, अपर एक्सट्रीमिटी। अपर एक्सट्रीमिटी में क्या क्या लिखोगे? सबसे पहले फिंगर से शुरू कर दो, फिंगर, फिर रिस्ट, फिर एल्बो, फिर फोरआर्म और फिर हैंड, ठीक है। फिर कर दो। देखो थोड़ा बहुत तो गलतियाँ मेरे से भी हो जाती हैं, ऐसा नहीं कि मैं बिल्कुल अच्छे से बता रही हूँ, लिख रही हूँ। देखो मैंने यहाँ पे फिंगर लिख दिया, फिर रिस्ट, फिर एल्बो, फिर फोर आर्म पे पहुँच गई, फिर हैंड पे, <laughs> तो ये दोनों निकाल लेना, ठीक है। पहले finger, wrist, elbow, forearm, ठीक है। फिर करना आप लोअर एक्सट्रीमिटी, हिप हो गया, नी और एंकल। एंकल में क्लिपर वगैरह आ जाते हैं, पर मेरे टाइम मेरे टाइम में तो नहीं आए हैं, पर मैं भी आ जाते हैं, ठीक है, पर करके जाना आप। फिर लोअर एक्सट्रीमिटी के बाद स्पाइन एक्सट्रीमिटी, ठीक है। स्पाइन में जितने ब्रेस ऑर्थोसिस यूज़ होते हैं वो करना। फिर करना सर्वाइकल, ठीक है, सर्वाइकल भी मोस्ट इम्पोर्टेंट टॉपिक बन जाता है ब्रेस के लिए, सोमी ब्रेस वगैरह या hard soft, hard and soft cervical collar. इसमें क्वेश्चन देखो एक बार आया था, किस तरीके से आया था कि जो हार्ड कॉलर है वो क्यों यूज़ किया जाता है और सॉफ्ट सेमी सॉफ्ट कॉलर क्यों यूज़ किया जाता है वाई में। ठीक है, जैसे सोमी ब्रेस है तो सोमी ब्रेस का पूरा नाम क्या है, इसका सोमी ब्रेस रखा क्यों गया, तो ये आप देख लेना। देखो पढ़ना तो आपको ही पड़ेगा क्योंकि मेरे पास भी इतना टाइम नहीं है, पर मैं नेक्स्ट टाइम तक स्टडी करने की भी वीडियोस बना दूंगी क्योंकि अभी तो ना तो आपके पास टाइम है और ना ही मेरे पास टाइम है। सो आज मैं ये ऑर्थो का यही बता रही हूँ क्योंकि थर्टी मिनट की वीडियो होगी है, काफ़ी बड़ी हो चुकी है। और अगर आप जिस टाइप से भी चाहते हैं कि मैं एक बार बताने के बाद अलग-अलग, जैसे कि मेरे पास नोट्स रखे हुए हैं, आप देख, मैं आपको दिखाती हूँ, ये मेरे नोट्स हैं। देखो मैंने अलग-अलग स्प्लिंट लिखे हुए हैं, tri point splint, Volkmann turnbuckle, Guining splint, C bar splint, cone splint, Thomas splint, Bowler Brown splint. ठीक है, तो ये साइड साइड में कि ये फ्रैक्चर फीमर में यूज़ होता है, थॉमस स्प्लिंट टीबी नी में यूज़ होता है, और ये मैथसन, ठीक है, और हेमी हाइड्रेटेड कैल्शियम सल्फेट। तो मेरी ये सारे देखो, मुझे ये कोई भी कुछ भी सोच सकता है, पर जब मैंने अपने मन से, मेरी जब उम्र थी, मैंने अपनी पढ़ाई करी थी, मेरा नहीं हुआ कोई बात नहीं, पर मैंने अपनी साइड से मेहनत भी बहुत की थी। तो देखो यहाँ पे Milwaukee brace scoliosis name the city of milk, Milwaukee, ठीक है, मिलवॉकी, ठीक है। तो मिलवॉकी ब्रेस सिटी के नाम पे रखा गया था और बोस्टन ब्रेस भी सिटी के नाम पे रखा गया था। और जो ये टेलर ब्रेस है ये साइंटिस्ट नेम पे रखा गया था, James Knight and Charles Taylor, New York City. ठीक है, तो आप मेरे ये नोट्स भी देख रहे हैं, तो ऐसा तो है नहीं कि मैं आपको ऐसे ही बता रही हूँ, क्योंकि ऐसे क्वेश्चंस आए भी हुए हैं। So P F Knight splint, buddy taping, stirrup और जो भी है। अब मैं सारे नोट्स तो आपको नहीं दिखा पाऊँगी, पर हाँ कोशिश करूँगी कि मैंने जितना पढ़ा पढ़ा है, उतना मैं आपको आपकी हेल्प कर दूँ। सो, आज सिर्फ मैं आपको इतना ही बता रही हूँ। हाँ, आप मेरी वीडियोस को लाइक, सब्सक्राइब और कोई भी कुछ भी डाउट अगर आपको लगता है किसी भी वीडियोस में किसी क्वेश्चन को लेके या कोई और क्वेश्चन फॉर्म फिल करने में या फिर सेंटर वगैरह में पूछने में फिल पूछना है तो आप मेरे से कम, कमेंट बॉक्स बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं। और एक बार मैं ये सारे फॉर्मली थोड़ी सी वीडियोस बना लूँ, ठीक है, थोड़ा थोड़ा आइडिया दे दूँ कि आपको कैसे कैसे स्टडी करनी है। उसके बाद मैं कोशिश करूँगी कि हर सब्जेक्ट के जो मेरे पास नोट्स रखे हुए हैं उनमें से मैं आपको पढ़ाना शुरू करूँ, ठीक है। तो अभी मेरे पास तो ऑनलाइन की इतनी अच्छी सर्विस है नहीं यहाँ पे, क्योंकि फ़ोन भी इतनी मुश्किल से चलता है यहाँ पे, थोड़ा सा जैमर टाइप में लगा रहता है नेटवर्क, ठीक है। तो सीआरपीएफ एरिया में तो ऐसा ही नेटवर्क देखने को मिलेगा, तो मैं वीडियोस भी पता नहीं कैसे डाल लेती हूँ, क्लिनिक जाती हूँ तब मैं अपलोड कर पाती हूँ। तो thank you guys, कल मिलते हैं, ठीक है। और मैं रोज़ाना वीडियोस डालती रहूँगी और आप देखते रहिएगा। Thank you.